N I G F की अध्यक्ष डॉक्टर साधना गुप्ता ने गोरखपुर जर्नलिस्ट प्रेस क्लब में आयोजित एक प्रेस वार्ता में बताया कि नॉर्थ इंडिया गायनी फोरम उत्तरी भारत के सात राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेशों के प्रसूति एवं स्त्री रोग विशेषज्ञ का एक सक्रिय मंच है। N I G F का दूसरा वार्षिक अधिवेशन सत्ताईस और अट्ठाईस जुलाई को होटल रेडिसन ब्लू गोरखपुर में आयोजित किया जा रहा है। इस अधिवेशन का आयोजन N I G F की उत्तर प्रदेश शाखा Gorakhpur obstetric and gynaecologist society द्वारा किया जा रहा है। इस अधिवेशन का विषय महिलाओं का समग्र स्वास्थ्य है। इस अधिवेशन में N I G F की सभी पदाधिकारी, संरक्षक डॉक्टर शारदा जैन, डॉक्टर रागनी, उपाध्यक्ष doctor Jaya Chaturvedi, doctor Amritpal Kaur, doctor Achala Batra और महासचिव सर गंगाराम अस्पताल डॉक्टर माला श्रीवास्तव भाग लेंगे। N E G F की उत्तर प्रदेश शाखा के अध्यक्ष प्रोफेसर डॉक्टर मंजू वर्मा और सचिव डॉक्टर हेमा शोभने का इस सम्मेलन में आयोजन में विशेष योगदान रहा है। इस संबंध में गोरखपुर न्यूज़ से बात करते हुए N I G F के अध्यक्ष डॉक्टर साधना गुप्ता ने कहा।
नॉर्थ इंडिया गायनी फोरम, जो कि नॉर्थ इंडिया के सारे ऑब्स्टेट्रिक गायनी जो कि हर तबके के हैं, रेजिडेंट स्टूडेंट से लेके डिफरेंट टीचिंग इंस्टीट्यूशन के टीचर्स, फैकल्टी, गवर्नमेंट और प्राइवेट और कॉरपोरेट सेक्टर के ऑब्स गायनी एसोसिएशन, ऑब्स गायनी के लोगों को जोड़ने के लिए ये बनाई गई संस्था है।
हाँ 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 हाँ। अच्छा, कोई बात नहीं। हाँ हाँ।
इस संस्था का ये अभी दो वर्ष पुरानी है और हमें ये सूचित करते हुए बहुत खुशी की बात है कि गोरखपुर का आइसोपाथ चैप्टर और गोरखपुर ऑब्स गायनी सोसाइटी संयुक्त रूप से नॉर्थ इंडिया गायनी फोरम का दूसरा वार्षिक अधिवेशन आगामी सत्ताईस अट्ठाईस जुलाई को होटल रेडिसन ब्लू में आयोजित कर रही है।
व्हाट्सएप वगैरह भेज दिया है अच्छा, निकल।
कॉन्फ्रेंस का थीम है होलिस्टिक रिप्रोडक्टिव हेल्थ, यानी कि जो रिप्रोडक्टिव हेल्थ है, जो स्त्री का जो संपूर्ण स्वास्थ्य है, उस पर हम किस तरह से सम्यक दृष्टि से आ, सारी चीजों को लेके हुए उनकी बीमारियों, उसकी रोकथाम, उनका संपूर्ण स्वास्थ्य जैसे कि एनवायरनमेंट, वैक्सीनेशन, सारे मुद्दों को लेते हुए ये दो वर्ष दो दिन दिवसीय अधिवेशन किया जा रहा है। आ, इसमें हम तीन कार्यशालाएं कर रहे हैं, यूरोगाइनिकोलॉजी, इनफर्टिलिटी यानी कि निसंतानता के ऊपर जो नवीनतम जानकारी है, और ऑब्स्टेट्रिकल इमरजेंसीज यानी कि प्रसूति, जब जब महिला गर्भवती होती है और उस, उसको संतान को पैदा करने का समय आता है, उस समय क्या क्या आकस्मिक चीजें हो सकती हैं। इसके अलावा कॉन्फ्रेंस में ऑरेशन है जो कि जो कि बहुत सीनियर लोग, दिल्ली की एक प्रमुख डॉक्टर डॉक्टर शारदा जैन, उच्च रक्तचाप में महिलाओं को कैसे बचाया जाए और उनकी मृत्यु को कैसे रोका जाए, डॉक्टर मंजू वर्मा जो प्लेसेंटा परक्रीटा स्पेक्ट्रम है वहाँ उसके ऊपर जो कि एक बहुत उभरती हुई समस्या है आ, महिलाओं की गर्भावस्था में, उस पर ऑरेशन होंगे। और गर्भावस्था जो महिलाओं को रसौली जो कि करीब तीस से साठ परसेंट लोगों को होती है, उस पर नवीनतम जानकारी दी जाएगी। हमारी नॉर्थ इंडिया गायनी फोरम के मुख्य मिशन है एनीमिया मुक्त भारत, सर्वाइकल कैंसर मुक्त भारत, Zero mortality from preventable causes, यानी कि जहां पे माताओं की मृत्यु को रोका जा सकता है उसमें हम पूरी तरह से सक्षम हों और गर्भस्थ शिशु में गर्भ विकार ना हो, उनको विकार ना हो। इन मुद्दों पे नॉर्थ इंडिया गायनी फोरम दो साल से अथक प्रोग्राम कर रहा है। वो सारे नॉर्थ इंडिया के सभी स्टेट, सभी टीचिंग इंस्टीट्यूशन तक पहुंच रहा है, जिससे कि हम नॉर्थ इंडिया में जहां पे मातृ मृत्यु दर अपेक्षाकृत दक्षिण और वेस्ट पार्ट से ज्यादा है, यहाँ पे हम अपनी मातृ मृत्यु दर को कम कर सकें और महिलाओं के स्वास्थ्य का स्टैटिस्टिक्स अच्छा कर सकें। इस कॉन्फ्रेंस में ये एक हम कह सकते हैं ये अपनी तरह का पहला कॉन्फ्रेंस है जिसमें नॉर्थ इंडिया के सभी प्रमुख टीचिंग इंस्टीट्यूशन यानी कि Delhi AIIMS, Rohtak P G I Chandigarh, P G I Lucknow, Gorakhpur AIIMS, Raebareli AIIMS, Jammu AIIMS और सभी टीचिंग इंस्टीट्यूशन के टीचर्स और स्टूडेंट्स शिरकत कर रहे हैं, जो कि अपने नवीनतम शोध पत्र भी प्रस्तुत करेंगे और नवीनतम जानकारी भी देंगे। तो हमारी इस क्षेत्र के सभी डॉक्टरों से, ये सभी स्पेशली प्रसूति स्त्री रोग विशेषज्ञों से ये अपील है कि वो इस कार्यक्रम में पूरे दो दिन बढ़ चढ़ के हिस्सा लें और इस कॉन्फ्रेंस के आयोजन का अपने विज्ञान को, अपनी स्किल्स को आगे बढ़ाएं, जिससे कि हम इस क्षेत्र में महिलाओं के स्वास्थ्य के लिए सबसे अच्छी सर्वोत्तम हेल्थ केयर दे सकें।
डॉक्टर साहब, जानना चाहेंगे कि आप लोग होटल के अंदर इन विषयों पर डिस्कस करेंगे, लेकिन जो लोग इन बीमारियों से ग्रसित होंगे या ग्रसित हैं, उनके बीच में अवेयरनेस के लिए इसको कैसे आगे ले जाएंगे?
जी,
क्या कोई कैंप लगाएंगे, क्या कुछ करेंगे?
देखिए, कॉन्फ्रेंस जो एकेडमिक कॉन्फ्रेंसेस होती हैं वो हमेशा चिकित्सकों को लेके ही केंद्रित होती हैं, क्योंकि एक चिकित्सक अपने एक दिन में, महीने में, साल में हजारों और लाखों मरीजों तक पहुंचता है। तो किसी भी वार्षिक अधिवेशन में कैंप का आयोजन एक बिल्कुल अलग चीज है, जहां पे हम एक मुख्यतः स्क्रीनिंग कर सकते हैं या हम उन लोगों को अवेयर कर सकते हैं। लेकिन एकेडमिक कॉन्फ्रेंसेस का यही मतलब होता है कि हम नवीनतम जानकारी, जो नवीनतम चैलेंजेस हैं उसके ऊपर हम डिस्कस करें, जो कि हर डॉक्टर जो हिस्सा लेगा, जब वो अपने क्षेत्र में जाएगा, अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस में जाएगा, तो उस जानकारी का लाभ वो सब लोगों तक पहुंचा पाएगा।